नमशकार में आदेति सिंग, हाल ही में नाला सोपारा में एक दिक्ष्वा नाम की पंदरवर्शी लड़की नाले में बह गई है आखिरकार इस घटना का असल जिम्मेदार कौन है? क्या महानगर पालिका इस घटना की असली जिम्मेदार है? या फिर ऐसे बिल्डर्स जो लगातार ऐसी जगहों पर अवैद बान कामों का ताता लगा कर रखते हैं या फिर ऐसी जगहों पर बिना चाज परताल किये घर खरीदने वाले खुद जिम्मेदार हैं यह एक गंभीर सवाल है, दिक्षा तो लापता हो चुकी है, लेकिन दिक्षा के अपराधियों पर अभी कोई कारेवाई नहीं हुई है आखिरकार कब होगी दिक्षा के अपराधियों पर कड़ी और बड़ी कारेवाई? 15 साल की बच्ची महानगर पालिका के भ्रष्टाचार और लापरवाही का शिकार हो गई और अब बेशर्म पालिका इस बात से पल्ला ज़ार बैठी है बही पालिका के अधिकारी कहते है धानी उबाग इलाके में अवैध निर्माड कारे का ताता होने से वहाँ और सुविधाओं की भरमार है इसी वज़े से वहाँ सुविधाएं नहीं पहुच पाती है लेकिन सवाल ये है कि अवयद निर्माड कारे आखिर किसके आशिरवात से पनब रहा है जब उसी धाने उबाग में करप्ट अधिकारियों द्वारा घरपटी लगाई जाती है तब महानगर पालिका के आयोग ताखिर कहां व्यस्त होते हैं प्रशन उठना तो लाजनी है दूसरी घटना विरार की है जिसमें 15 वर्षी तनिश्का कामबले की करेंट लगने से मृत्य हो गई MSCV विभाग की लापरवाही ने ले ली 15 वर्षी बच्ची की जान दरसल बिजली का तार सडक पर होने से और तेज बरसात होने से पानी भर जाने की कारण तार से करेंट पानी में उत्रा और बच्ची के वहां से गुजरने पर करेंट लगने से उसकी मृत्य हो गई MSCV विभाग ने भी इस घटना पर से ये कहकर पला ज़ाड लिया है कि ये काम तो हमने छोटी कमपनियों को सौपा है अब ऐसे में दो मासूमों की ज़ाने चली गई दोनों की मृत्यों की जिम्मेदार गैर जिम्मेदाराना जवाब दे रहे हैं बात सिर्फ इतनी है कि ये ज़ाने उन भ्रश्टवचार अधिकारियों के परिवार का हिस्सा नहीं है जो इस तरह की बातों का तर्क दे रहे हैं क्या ऐसे कामकाज के जिम्मेदार अधिकारियों पर कारिवाई नहीं होनी चाहिए क्या मात्र इस तरह हादसों से पल्ला ज़ाड लेना सही रास्ता है खैर इस पूरे प्रक्रड़ पर जनता में काफी आक्रोश है अब देखना ये होगा कि इस पूरे विशय पर आधिकारिक और गैर आधिकारिक रूप से क्या खुछ एहम कारिवाई की जाती है इस पूरे विशय पर आपको क्या लगता है कितनी कठोर कारिवाई होनी चाहिए अपनी राय हमें कमेंड कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही फिर होगी मुलाकात तब तक के लिए नमस्कार